दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि नार्को टेस्ट क्या होता है और यह क्यों किया जाता है। इसके साथ साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि नार्को टेस्ट करने के लिए हमें कौन कौन सी दवाओं की ज़रूरत पड़ती है और कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मैं हूं Shivam और आप देख रहे हैं medical Mantra. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस टेस्ट को अपराधी आरोपी व्यक्ति से सच उगलवाने के लिए किया जाता है। इस टेस्ट को फॉरेंसिक एक्सपर्ट, जांच अधिकारी, डॉक्टर और मनोवैज्ञानिक आदि की मौजूदगी में किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को ethanol, sodium pentothal, barbiturate, टपोसमैन and sodium amytal की दवाएं दी जाती हैं तो यह दवाएं इंसान को आधा बेहोश कर देती हैं और फिर इंसान सेमी कॉन्शियस स्थिति में चला जाता है, यानी ना तो वह पूरा बेहोश होता है और ना ही वह पूरा होश में होता है। और जब भी हम इस प्रकार की आधी बेहोशी की हालत में होते हैं तो हम चाह कर भी झूठ नहीं बोल पाते हैं, क्योंकि झूठ बोलने के लिए हमको कल्पनाओं का सहारा लेना पड़ता है, अपनी तरफ से कुछ बातें जोड़नी पड़ती हैं और कुछ बातें छुपाना पड़ता है। इसीलिए हमें झूठ बोलने के लिए दिमाग का ज़्यादा प्रयोग करना पड़ता है और सच बोलने के लिए हमें ना तो कुछ जोड़ना पड़ता है और ना ही कुछ छुपाना पड़ता है। जो हमें देखा है और महसूस किया है वो तो पहले ही माइंड में रिकॉर्ड रहता है। तो हमें सच बोलने के लिए बहुत ही कम दिमाग का यूज़ करना पड़ता है और झूठ बोलने के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा दिमाग का यूज़ करना पड़ता है। दोस्तों इन दवाओं को लेने के बाद यही कारण होता है कि पेशेंट जब आधा बेहोश और आधा होश में रहता है तो वह अपने मन में कल्पनाएं नहीं कर पाता है और इसी वजह से वह सच बोलना शुरू कर देता है। दोस्तों इस टेस्ट में जो ध्यान देने वाली बात होती है वो यह होती है कि नार्को टेस्ट में जिस भी मुजरिम से पूछताछ करनी होती है उसकी उम्र और स्वास्थ्य देखा जाता है। उसके बाद तय होता है कि उसके अनुसार उस पर कौन सा रसायन का प्रयोग करना सही होगा। यदि दवाई गलत हुई तो इंसान की मौत या इंसान के दिमाग पर बुरा असर पड़ सकता है। इसीलिए उम्र और स्वास्थ्य के आधार पर यह तय किया जाता है कि उसे कौन सा इंजेक्शन दिया जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि नार्को टेस्ट कैसे और कौन कौन सी मशीनों के साथ किया जाता है। दोस्तों नार्को टेस्ट होने से पहले मुजरिम के शरीर को दो मशीनों से जोड़ा जाता है। पहली मशीन का नाम होता है पॉलीग्राफ और दूसरी मशीन का नाम होता है ब्रेन मैपिंग। तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि पॉलीग्राफ मशीन का नार्को टेस्ट में क्या यूज़ होता है। जब किसी मुजरिम का नार्को टेस्ट किया जाता है तब पॉलीग्राफ मशीन उसका ब्लड प्रेशर, नब्ज, सांसों की गति, हृदय की गति और उसके शरीर में होने वाली गतिविधियों को रिकॉर्ड करता है। फिर मुजरिम से कुछ आम सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि उसका नाम, उसके माता पिता का नाम, उसके घर का एड्रेस, वह क्या करता है, उसकी उम्र क्या है। ऐसे सवाल पूछकर उसका फ्लो बनाया जाता है। फिर धीरे धीरे उससे वे सवाल पूछे जाते हैं जिन सवालों को इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जानना चाहते हैं। इस तरह से वह सच उगलना शुरू कर देता है। दोस्तों यहीं पर बात करें कि नार्को टेस्ट में brain mapping test का क्या यूज होता है, तो दोस्तों इसमें मुजरिम को एक हेलमेट पहनने को बोला जाता है। उस हेलमेट में सेंसर लगा होता है जिसके वजह से ब्रेन में होने वाली सभी हलचल कैद हो जाती हैं। और दोस्तों उसी हेलमेट में कुछ आवाज़ें निकलती हैं जो मुजरिम को सुनाई देती हैं और सामने बड़ी सी एक LED लगी होती है और उसमें यह दिखाया जाता है कि अपराधी पकड़ा जा चुका है। यह सब महसूस करने के बाद मुजरिम सच बोलना शुरू कर देता है।